Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं एक और शानदार स्टॉक टाटा मोटर्स लिमिटेड के बारे में। दोस्तों आज है चौदह अक्टूबर और आज अगर स्टॉक में देखें तो दोस्तों गिरावट का सिलसिला यहां पर जारी हो चुका है। अच्छी खासी शान, शानदार तेज़ी दिखाने के बाद दोस्तों ये देखिए डेढ़ परसेंट के करीब यहाँ पर गिरावट हमें देखने को मिल रही है। पाँच सौ रुपये पंद्रह पैसे पर स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ अभी दिख रहा है। बात करें बाइंग एंड सेलिंग क्वांटिटी की तो देखिए सत्ताईस लाख अट्ठासी हज़ार के करीब यहाँ पर क्वांटिटी जो है वो उठाई जा चुकी है। वहीं सेलिंग का प्रेशर यहाँ पर बढ़ता हुआ हमें दिख रहा है। उनसठ लाख इकहत्तर हज़ार क्वांटिटी यहाँ पर सेल होती हुई हमें दिख रही है, जो कि साफ आप देख सकते हो तो कि अच्छी खासी सेलिंग यहाँ पर की जा रही है। बात करें डिलीवरेबल क्वांटिटी की तो देखिए पच्चीस परसेंट की जो डिलीवरी है यहाँ पर उठाई जा चुकी है। अगर बात करें इसके चार्ट के बारे में, देखिए दोस्तों आपके सामने हमने डेली चार्ट लगाया हुआ है टाटा मोटर्स का। शानदार तेज़ी इस स्टॉक में काफ़ी समय तक देखने को मिली। एक शानदार हाई भी स्टॉक ने बनाया था दोस्तों पाँच सौ इकतीस रुपये बयासी पैसे का, लेकिन अब देखें तो इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है और चार सौ निन्यानवे रुपये अस्सी पैसे पर अभी तक ये ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। दोस्तों बात करें यहाँ पर इसकी रणनीति के बारे में तो देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर आपको अभी तो इस स्टॉक को होल्ड करके चलना चाहिए, क्योंकि हो सकता है मे बी थोड़ी बहुत करेक्शन ये हो, लेकिन कोई बड़ी करेक्शन यहाँ पर नहीं होने को मिलने वाली है। देखिए जिन्होंने भी इसको निचले लेवल पर यहाँ पर बाय किया था तीन सौ छियालीस के लेवल पर, वो अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर बना चुके हैं और थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो आप चाहें तो अपनी खुद के एनालिसिस, अपनी खुद की रिसर्च ज़रूर करें दोस्तों इन्वेस्ट करने से पहले। ये हमारा ओपिनियन था, तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसी प्रकार से जो भी अपॉर्चुनिटीज़ होगी हम लाते रहेंगे आपके लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।